bigg boss 13 की सबसे चर्चित प्रतिभागी Shehnaaz Gill ने अब अपने फैंस के बीच देश प्रेम को जागृत कर दिया है। 15 अगस्त के खास मौके को देखते हुए Shehnaaz Gill ने एक वीडियो अपने सोशल अकाउंट पर शेयर किया है, जहां वो एक देशभक्ति गाने पर कमाल के पंजाबी स्टाइल में डांस करती दिख रही हैं। ये तो हर कोई जानता है कि Shehnaaz Gill की एक्टिंग और सिंगिंग तो अच्छी है ही, साथ ही वो भांगड़ा और गिद्धा बहुत अच्छा करती हैं। और अपने इस वीडियो से शहनाज ने एक बार फिर अपने फैंस का दिल जीत लिया है। Shehnaaz Gill का एक वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है, जिसमें वो ये देश है वीर जवानों का सॉन्ग पर डांस करती नजर आ रही हैं। वीडियो में डांस करते हुए Shehnaaz Gill का अंदाज और उनका जज्बा देखने लायक है। इस वीडियो में उनका हर एक स्टेप बिल्कुल परफेक्ट लग रहा है। खास बात तो ये है कि शहनाज के इस वीडियो को अब तक 6 लाख से भी ज़्यादा बार देखा जा चुका है। इसके साथ ही फैंस वीडियो पर जमकर तारीफें भी कर रहे हैं। वीडियो में Shehnaaz Gill का डांस करते हुए उनके एक्सप्रेशंस भी कमाल के लग रहे हैं। वहीं इस वीडियो में शहनाज ब्लू कुर्ता और व्हाइट प्लाजो में बिल्कुल ट्रेडिशनल अंदाज में नजर आ रही हैं। वीडियो को शेयर करते हुए Shehnaaz Gill ने लिखा है, ये मेरा देश है और मुझे इस पर नाज है। साथ ही वीडियो के अंत में शहनाज ने अपने देश प्रेम को दिखाते हुए जय हिंद बोलकर सैल्यूट भी किया है। आप भी देखिए इस वीडियो को, जहां Shehnaaz Gill के देश प्रेम को देखकर आप में भी देश प्रेम की लहर जाग जाएगी।
Shehnaaz, कटरीना कैफ इधर देख।
bigg boss 13 से लाइमलाइट में आई singer and model Shehnaaz Gill की लोकप्रियता इस कदर बढ़ी है कि अब भी उनके फैंस उनकी एक झलक पाने के लिए बेताब रहते हैं। बबली एंड चर्पी शहनाज लोगों की अटेंशन पाने का एक भी मौका नहीं छोड़ती हैं और अपनी चाइल्ड इनोसेंस से शहनाज ने सबका दिल जीत लिया है। वहीं Shehnaaz Gill को कैटरीना कैफ कहलाना बहुत पसंद है, जिसे हम सब ने bigg boss 13 के दौरान भी देखा था। और अब शहनाज ने अपने एक पुराने वीडियो को शेयर किया है, जहां शहनाज अपने अंदाज में मस्ती करती दिख रही हैं और खुद को कैटरीना कैफ कहलाने के लिए अपने दोस्तों को मजबूर कर रही हैं। वहीं कैटरीना सुनने के बाद शहनाज खुश हो जाती हैं और इस वीडियो के साथ शहनाज ने कैप्शन में लिखा है, पुरानी वीडियो कैटरीना कैफ बोलो फिर सुनूंगी। और इस वीडियो को देखने के बाद शहनाज के फैंस ने सना के लिए अपने प्यार को भी दिखाया है और कहा है, you are my favourite. Well, Shehnaaz Gill के पास अभी ढेर सारे दिलचस्प और रोमांचक प्रोजेक्ट्स के ऑफर हैं, जिस पर काम वो लॉकडाउन की समाप्ति के बाद शुरू करेंगी।